नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 3 जनवरी 2022। देख लेते हैं Indian Express की इंपॉर्टेंट editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। देखो, हम यहाँ पर जो आर्टिकल्स देखने वाले हैं वो पहला रहेगा China, the China hand. कि अभी रिसेंट तिब्बतन गवर्नमेंट जो एग्जाइल में चल रही है, जो कि India से ऑपरेट कर रही है, वहाँ पर एक फंक्शन था जिसको अटेंड करने के लिए हमारे कुछ एमपीज़ गए थे। उन एमपीज़ के लिए China ने अपनी तरफ से एक लेटर इशू किया है, बोला कि हम बहुत नाराज़ हैं इनको लेकर के। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार इस आर्टिकल को देखना ज़रूरी है। एक आर्टिकल हम जो देखेंगे वो ये अ न्यू स्टोरी, बोले जम्मू एंड कश्मीर को जब से यूटी डिक्लेयर किया है तो बोला एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या-क्या काम किया है वहाँ पर, जो कि देखा जाए तो जो एक रीजनल डिस्पैरिटी थी कि हाँ जी पूरे India में जम्मू एंड कश्मीर एक अलग ही ट्रीटमेंट लिया करता था, तो बोले वहाँ पर हम बहुत कुछ कर चुके हैं और बहुत आगे बढ़ रहे हैं उसी पॉइंट ऑफ व्यू से, जिस पॉइंट ऑफ व्यू जिस पर्पज से हमने जम्मू एंड कश्मीर को बोले यूटी बनाया था। यह आर्टिकल लिखा गया मनोज सिन्हा जी के जो द्वारा, जो कि वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। फिर तीसरा आर्टिकल जो रहेगा आज का हमारा important, the time for a green shift, कि हम एक तरफ तो Energy डिपेंडेंसी की बात करें तो फॉसिल फ्यूल पे हम डिपेंडेंट अभी भी हैं, दूसरी तरफ हमारा ट्रांजिशन कंटिन्यूसली ग्रीन Energy की तरफ हो रहा है, पर ये ट्रांजिशन इतना स्मूथ नहीं होगा, तो ऐसे में क्या-क्या तो सिनेरियोज क्रिएट होंगे और क्या India को करना चाहिए, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। बाकी बचे हुए जो आर्टिकल्स हैं उनमें एक पे हम इकोनॉमी से रिलेटेड है उस पर नज़र डालेंगे। ये एमएसपी वाला आर्टिकल आप खुद से देखोगे क्योंकि इसमें माइन्यूट डिटेल्स दी हुई है, क्योंकि और हमने एमएसपी एग्रीकल्चर इनको इतना डिटेल में देख लिया है कि अब यहाँ पर इतनी माइन्यूट डिटेल्स को हमें देखने की ज़रूरत है नहीं। फ्री फेयर एंड सेफ, इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि इलेक्शंस कंडक्ट करवाने बहुत ज़रूरी हैं, पर हाँ करवाने भी ज़रूरी हैं जो अभी 2022 में असेंबली इलेक्शंस हैं उनके लिए। तो देखो हमारे पास में जो आर्टिकल्स हैं उनको आप डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट जो आर्टिकल है the China hand, देखो इसमें ये कहा जा रहा है कि दिल्ली जो है वो China के साथ एंगेज करे, इसमें बहुत सारे चैलेंजेस हैं और उन चैलेंजेस को हम इग्नोर नहीं कर सकते। देखो जब सिक्योरिटी पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी किसी की भी बात हम करें तो, तो एक सेकंड रुकिए, तो चाइनीज़ क्वेश्चन है उसको हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। ऐसे में अभी रिसेंट जो बात आई है वो कुछ ऐसी कि कुछ इंडियन पार्लियामेंटेरियंस ने अभी तिब्बतन गवर्नमेंट, तिब्बतन पार्लियामेंट जो कि एग्जाइल में India में ही ऑपरेट कर रही है, ठीक है, जब से तिब्बत को ग्रैब किया है China ने, टेक ओवर किया है, तब से वो India में ही चला रहे हैं और एक मूवमेंट चला रखा है, फ्रीडम मूवमेंट। तो ये जो तिब्बतन पार्लियामेंट थी इसको अटेंड करने के लिए जब कुछ एमपीज पहुंच गए तो वहाँ से एक तरीके से रूड मिसिव आया। रूड मिसिव का मतलब हो गया एक तरीके से रूड मैसेज आया कि भाई आप इस तरीके से कैसे अटेंड कर सकते हो, जबकि तिब्बत जो है वो तो हमारा खुद का एक इंटीग्रेटेड पार्ट है, हमारी टेरिटोरियल सॉवरेनिटी को इंडिया कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। तो एग्जैक्टली बात आ जाती है कि चाइना जो है वो बहुत ही अपनी एग्रेसिवनेस जो दिखा रहा है, चाहे अपने दोस्तों के साथ दिखाए चाहे अपने दुश्मनों के साथ दिखाए। जैसे कि आप रिसेंट एंड, अ, जो डेवलपमेंट्स हैं उन पे हम नज़र डालें तो साउथ चाइना सी में कैसा एग्रेशन दिखा रहा है, एलएसी पे हमारे साथ में टेंशन्स कंटिन्यू है पिछले डेढ़ दो सालों से। तो इन चीज़ों को लेकर के अगर हम देखें तो डिप्लोमेसी की जब बात आती है कि हम इंटरनेशनली हम एंगेज करें, तो उसमें पिछले कुछ सालों तक तो चाइना को बहुत ही ज़्यादा ऐसे समझते थे कि हाँ मैच्योर, अ, सिस्टम है वहाँ पर और एंगेजमेंट बहुत एक कहते हैं ना बैलेंस मैनर में करते हैं। बट अभी रिसेंट जो डेवलपमेंट्स हैं जिनमें चाइना अपनी एग्रेशन लगातार दिखा रहा है और जो माओ का टाइम था, माओ जेडांग का टाइम, एग्जैक्टली वो कि वो एक्सपेंशन की जो पॉलिसी हुआ करती थी, बोले एग्जैक्टली वो कि वो पॉलिसीज़ रिपीट करनी शुरू कर दिया चाइना के करंट प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने, तो जो कि काउंटर प्रोडक्टिव साबित हो रही है। अब इसमें चाइना तो अपनी तरफ से इस चीज़ को लेकर के चल रहा है कि उसको एक हार्ड पावर बनना है जिसमें कि इकोनॉमिकली और मिलिट्रीली दूसरे कंट्रीज़ पर अपनी डोमिनेंस क्रिएट कर सके। बट अगर दूसरी तरफ अगर देखें तो चाइना को कहीं ना कहीं इन्हीं की वजह से, अपनी पॉलिसीज़ की वजह से चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ता है। देखो चाइना की बात अगर करें तो इंडिया जो है वो चाइना के साथ में केवल एलएसी को छोड़े, बॉर्डर डिस्प्यूट को छोड़े, तो और चीज़ों में फिर भी सर्वाइवल या फिर कह सकते हैं ना कि कोएग्जिस्टेंस करने के लिए तैयार है। बट जब से अर्ली समर्स मतलब मार्च 2020 में जब से प-, चाइना की जो पीपल लिबरेशन आर्मी है जिसने एग्रेशन दिखाया एलएसी का क्रॉस, तो वो लोग वो अभी तक भी उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए तैयार नहीं है। बीजिंग जो है बार-बार मना कर रहा है कि हम हमारे मिलिट्री पर्सनल्स को विड्रॉ करने के लिए रेडी नहीं है। तो बोले एक यही सबसे बड़ा मुद्दा है इंडिया चाइना के बीच में। अगर ये डिस्प्यूटेड फ्रंटियर को अगर दोनों कंट्रीज सॉर्ट आउट कर लेना तो इसके बाद में चाइना और इंडिया के बीच में केवल और केवल कोऑपरेशन देखने को मिलेगा, ना कि कॉन्फ्रंटेशन। तो इंडिया का तो एक ही चीज़ कहना है कि भाई एक हाथ से तो आप ट्रेड करते हो, दूसरे हाथ पे देखो तो हमारे यहाँ पर हमारी टेरिटरी को ग्रैब करने की बात करते हो। अभी रिसेंट ही कुछ न्यूज़ निकल के आई थी जिसमें एक तो नेपाल और भूटान के साथ में चाइना अपनी एंगेजमेंट इतनी ज़्यादा कर चुका है, नेपाल के साथ तो देखो पहले से ही चल रही है, दूसरी भूटान के साथ में भी एंगेजमेंट कंटिन्यू कर रहा है जिससे कि इन दोनों किंगडम्स को इंडिया से दूर किया जा सके। पर हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि चाइना एफर्ट्स तो लगा रहा है, पर ये दोनों कंट्रीज़ भी अपनी इंडिपेंडेंस, अपनी सॉवरेनिटी को चाइना के हाथों कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देंगे, क्योंकि जो एक थ्योरी है सिंगल पाम और फाइव फिंगर्स, उसमें सिंगल पाम को तो देखो तिब्बत को तो कैप्चर कर रखा है चाइना ने, फाइव फिंगर्स में आज जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उनकी अगर बात करें तो एक तरफ तो लद्दाख आ जाता है, इधर अरुणाचल प्रदेश, फिर इधर देखोगे तो भूटान आ गया, फिर सिक्किम और फिर नेपाल। तो इस तरीके से ये पांचों रीजन्स को वो कैप्चर करने के दिमाग में रखता है, जो माओ के टाइम पे एक पॉलिसी हुआ करती थी। तो ऐसे में जो साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट है उसमें नेपाल भूटान में भी अपनी डोमिनेंस क्रिएट कर रहा है। मालदीव्स में आपने अभी सुना होगा कि एंटी इंडिया स्टांसेस निकल रहे हैं, वहाँ पर लोग रैलियाँ निकाल रहे हैं इंडिया के खिलाफ में। श्रीलंका में भी आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा पकड़ China की हो चुकी है। तो पॉइंट क्या आ जाता है कि China को चैलेंज करना इंडिया के लिए वैसे तो बहुत मुश्किल है, कारण कि एक तो पावर गैप बहुत ज़्यादा हो गया है। कोई ज़माना था जब इंडिया और China दोनों एक दूसरे के इक्वलेंट थे, कोऑपरेट किया करते थे, और आज वही China इंडिया के लिए सबसे बड़ी सरदर्दी हो चुकी है। तो यही अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज रहने वाला है national security point of view से 2022 में और उसके आगे भी। तो ऐसे में China को कैसे टैकल किया जा सकता है, तो इसके लिए थ्री लेवल स्ट्रेटेजी पे काम करना होगा। पहला, मिलिट्री या स्ट्रेटेजिक लेवल की बात करें तो इंडिया China को काउंटर बैलेंस कर सकता है लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ एंगेज करना, जैसे कि यूएस और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उनके साथ में। और इसके अलावा आपको पता ही है जो क्वाड्रिलेटरल फॉर्म है, फोरम है, जिस पे ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस तीनों मिलकर के इंडिया का कॉपरेशन करेंगे। दूसरी चीज़, डिप्लोमेसी अगर देखें, डिप्लोमेटिकली अगर देखें तो वहाँ पर जो जितना स्पीड से हमें खुद का जो मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन करना चाहिए उतनी स्पीड से हम नहीं कर पा रहे हैं। और इन क्वाड कंट्रीज़ के बीच में जो एक स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन होना चाहिए, ठीक है, जितना जल्दी, वो भी कहीं ना कहीं ढीला है। इकोनॉमिक लेवल पे देखें तो मिलिट्री लेवल पे हो गया पहला। दूसरा आ जाओ इकोनॉमिक लेवल पे, इंडिया को ज़रूरत है कि अपना जो एक आइसोलेशन का बिहेवियर है वर्ल्ड इकोनॉमी से, उसको हटा करके अब ग्लोबल ट्रेड में एंगेज करें। देखो, आपको पता होना चाहिए कि 2012 से लेकर 2019 तक एक एग्रीमेंट चल रहा था जिसका नाम है regional comprehensive economic partnership RCEP। इसमें इंडिया, China और ये ASEAN countries, New Zealand, Australia, South Korea, Japan, ये मतलब मिलकर के एक एंगेजमेंट अपनी कंट्री, जापान नहीं था उसमें, आरसीईपी में मतलब ये इंडिया और China दोनों थे, तो इनका एंगेजमेंट कंटिन्यू चल रहा था। पर इंडिया ने 2019 में आते आते अपने आप को विड्रॉ कर लिया और ये कहा कि भाई हमारे जो फार्मर्स हैं, हमारे जो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरर्स हैं, बोलो उनको नुकसान हो जाएगा अगर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के चलते हैं हम China को हमारा मार्केट ओपनली एक्सेस करना अलाउ कर देंगे। तो, तो ऐसे में आरसीईपी देखो 1 जनवरी से लागू हो चुका है, 2022 1 जनवरी, कल परसों से ही, पर इंडिया जो है इससे बाहर है। तो ऐसे में एक तरीके से इंडिया को कंजर्वेटिव इकोनॉमी कंसिडर करना शुरू कर दिया। तो ऐसे में इंडिया भी देखो अपनी तरफ से बायलैटरल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स की तरफ ज़्यादा कोशिशें लगा रहा है, जैसे कि यूएई के साथ में, यूके के साथ में, ऑस्ट्रेलिया के साथ में, इसराइल के साथ में अर्ली हार्वेस्टिंग एग्रीमेंट्स है, उन पर जहां तक कंसेंसस निकल के आने वाली है 2022 में, ये एक्सपेक्टेड है कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल जी के स्टेटमेंट्स के अकॉर्डिंग अगर हम नोटिस करें तो।
दूसरा, दिल्ली की तरफ से जो भी अभी तक रिलेक्टेंस देखने को मिली है या फिर अनकॉपरेशन दिखाया गया है, उसमें थोड़ा सा अब कोऑपरेटिव बिहेवियर हमें कंसिडर करने की ज़रूरत है, जिससे कि हम स्ट्रेटेजिकली, इकोनॉमिकली, मिलिट्रीली हम ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकें। और तीसरा जो होगा, हो गया पहला तो मिलिट्री, दूसरा हो गया इकोनॉमिक, अब तीसरा अगर देखिए तो वो है इंटरनल यूनिटी। अभी रिसेंट जो ऐसे इवेंट जिनके चलते हमारा जो नेशनल कोहेशन है, जिसमें हम कोएग्जिस्टेंस की बात करते हैं, we the people of India की बात करते हैं, तो उस वी में कहीं ना कहीं गैप्स आने के डर लग रहे हैं, जिसमें चाहे रिलीजियस लाइंस की वजह से हो चाहे किसी और वजह से हो, तो हमें इंटरनल सिक्योरिटी, इंटरनल यूनिटी को भी मेंटेन रखने की ज़रूरत है। नहीं तो फिर बाद में हम China को काउंटर करने में, जो वही बात है कि घर जब तक आपका स्ट्रांग नहीं है तब तक आप बाहरी ताकतों को नहीं कंट्रोल कर पाओगे, तो हमें घर को भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ें यहाँ पर हम इम्पोर्टेंट है कि हम China को कैसे टैकल कर सकते हैं 2022 में। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है time for a green shift. Article को लिखा है विक्रम सिंह मेहता जी ने। देखो इनका ये मानना है, मानना है कि Energy पॉलिसी की अगर बात करें इंटरनेशनली देखो चाहे India के लेवल पे, तो बोला हमें एक फ्रेंच फ्रेज है उसको समझना होगा, और वो फ्रेंच फ्रेज क्या बोलता है, प्लस का चेंज प्लस सेत ले मे में चूज। That means कि अगर कोई भी बहुत सारी चीज़ें चेंज होती हैं तो ये मान के चलो कि बहुत कुछ सेम बना रहता है। इसका मतलब परिवर्तन आता है तो परिवर्तन अपने साथ में एक स्थायित्व भी लाता है। कुछ चीज़ें हैं वो स्थायित्व में बनी रहती हैं, कंटिन्यूस बनी रहती है। फॉर एग्जाम्पल, आज अगर यूएसए को पावरफुल बने रहना है तो यूएसए को अपनी पॉलिसीज़ को चेंज करना होगा। अब वो पॉलिसीज़ चेंज तो हो गई, और पॉलिसीज़ अगर कोऑपरेटिव रही तो इसके चक्कर में यूएसए को बोलो सब लोग एक तरीके से लीडर के तौर पे कंसिडर करेंगे कि नहीं। एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है Energy सेक्टर के लिए। बोले 2021 का साल जो गया उसमें Energy सेक्टर में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो चेंज था वो ये कि वर्ल्ड के लगभग 133 कंट्रीज़ ने, 133 कंट्रीज़ ने अपनी तरफ से शपथ ली कि हम net zero carbon emission achieve कर लेंगे दो हज़ार बाईस बाईस में। और मतलब आने 2022 क्या मतलब आने वाले टाइम पे उन्होंने अपना कमिटमेंट अभी दे दिया कि हम आने वाले टाइम पे नेट जीरो कार्बन एमिटर, एमिटर बन जाएंगे। इसमें देखो सभी गवर्नमेंट मतलब लगभग लगभग गवर्नमेंट्स ने, कॉर्पोरेट्स, कॉर्पोरेट्स मतलब प्राइवेट सेक्टर के एंटिटीज़, सिविक कम्युनिटीज़, उन्होंने अपनी डिटर्मिनेशन दिखाई कि हम शुरुआत में कार्बन एमिशन को फेज डाउन करेंगे और फिर बाद में धीरे धीरे फेज आउट ही कर देंगे, कार्बन पर डिपेंडेंसी हमारी ख़त्म हो जाएगी। पर रियलिटी क्या है कि कमिटमेंट तो बहुत हो गए, पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा वेरिएशंस देखने को मिलता है। जो भी एक्सपेक्टेड था उसमें एक्सपेक्टेशन से जितना टारगेट था वो बहुत ही कम अचीव हो पाया है। इसके लिए हम देखें तो अभी रिसेंट नेचुरल गैस की जो प्राइसेस हैं, क्रूड ऑयल की प्राइसेस हैं, ये देखो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। तो एक तरफ तो क्या है कि फॉसिल फ्यूल पे जो डिपेंडेंसी है वो, दूसरी तरफ ग्रीन Energy पे जाना है वो, तीसरी तरफ Energy का जो कॉस्ट है वो राइज हो रही है वो। तो ये तीनों चीज़ों में एक बैलेंस जो बनना चाहिए वो बैलेंस कहीं ना कहीं बिगड़ रहा है। कारण कि फॉसिल फ्यूल पे डिपेंडेंसी अब्रप्टली अचानक से बंद होना पॉसिबल नहीं है, और डिपेंडेंसी अगर बंद हम मतलब डिपेंडेंसी हम एकदम ख़त्म नहीं कर पाएंगे तो ये कॉस्ट जो बढ़ रही है, प्राइस जो बढ़ रही है फॉसिल फ्यूल की, वो परेशान करेगी। दूसरा, ग्रीन Energy में ट्रांसमिशन की तरफ अगर जाएं तो एकदम से कोई भी एक एंटिटी चाहे कि हाँ जी सरकार अकेली मिलकर के ये ट्रांजिशन कर सकती है नॉन फॉसिल फ्यूल Energy पे या रिन्यूएबल Energy की तरफ, तो बोलो अकेले के बस की बात नहीं है कि स्टेक होल्डर्स को पार्टिसिपेट करना होगा। अगर हम पिछले कुछ महीनों की बात करें, पिछले बारह एक महीनों की बात करें, तो एक ट्रेंड देखने को मिला है जिसमें क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस के भाव बहुत बढ़ गए। जैसे कि एक साल पहले का टाइम देखें तो लगभग एक <clears throat> सॉरी लिक्विफाइड नेचुरल गैस की जो प्राइस थी वो थी लगभग 18 डॉलर पर MMBTU, जो कि बढ़कर के अभी 40 से भी ज़्यादा हो चुकी है, 40 डॉलर से भी ज़्यादा हो चुकी है, लगभग लगभग कितना महंगा हो चुका है। और ऑयल प्राइस लगभग तीन गुना, तीन गुना तो क्या, अभी इंडिया में हम ट्रिपल डिजिट में पेमेंट करते हैं, ठीक है, 107, 108, ठीक है। डीजल तो फिर भी डबल डिजिट में दिख जाएगा, पर पेट्रोल अभी भी ट्रिपल डिजिट्स में हमें दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में पॉलिटिकल लीडर्स अगर देखें तो वो खुद इस रियलिटी में कहीं ना कहीं फंसे पड़े हैं कि वाकई में हम कैसे काम कर पाएंगे। कारण कि एक तरफ तो क्या है, इररेजिस्टिबल फोर्स है कि हम क्लीन Energy की तरफ अगर जाएं भी तो कितना ज़्यादा परेशानियां हैं। जैसे मैंने बताया कि फॉसिल फ्यूल Energy सिस्टम को क्या हम अचानक से बंद कर पाएंगे, तो बोले ये चीज़ बहुत मुश्किल है। और क्या अचानक से हम ग्रीन Energy की तरफ शिफ्ट हो पाएंगे, तो ये भी बहुत मुश्किल है। तो बोला ऐसे में हमें पांच इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स देखने को मिलेंगे Energy लैंडस्केप में, क्योंकि एक तरफ तो हम महंगाई का सामना कर रहे हैं और दूसरी तरफ ग्रीन Energy की तरफ शिफ्ट होना चाह रहे हैं। तो फर्स्ट ट्रेंड तो क्या होगा वो जानते हैं। देखो, Energy ट्रांजिशन की अगर बात करें तो ये लंबे समय तक चलेगा और इसमें पैसा भी बहुत लगेगा। तो ऐसे में फॉसिल फ्यूल बेस्ड जो इकोसिस्टम है उसको रीडिज़ाइन करने की ज़रूरत है। मतलब एकदम क्लोज करना अभी पॉसिबल नहीं है ना, तो अगर 30-40 साल तक भी अगर हम फॉसिल फ्यूल पे डिपेंडेंट रहते हैं तो उस केस में इसको रीडिज़ाइन करने की ज़रूरत है। जहाँ पर भी कुछ भी गड़बड़ियाँ हैं, कुछ कमियाँ हैं, उन लूप होल्स को करेक्ट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा क्लीन Energy के लिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट को एनकरेज करना चाहिए और उसके लिए चाहिए बहुत ज़्यादा कैपिटल की, और वो कैपिटल इन्फ्यूज़न अकेला कोई कर नहीं सकता है। क्यों? रिन्यूएबल Energy में अलग-अलग सेगमेंट्स हैं, जैसे सोलर, विंड, बायोमास, इस तरीके से।
या फिर आप कह सकते हो डीकार्बोनाइज करना है ग्रिड्स को, उसमें तो बहुत पैसा चाहिए और अलग-अलग सेक्टर्स में चाहिए। इलेक्ट्रिक मॉडिफिक मोबिलिटी को हम इंश्योर करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, तो बोलो उसके लिए पैसा चाहिए। कार्बन को सीक्वेस्टर करना है, जो एनवायरनमेंट में ऑलरेडी कार्बन एमिट हो गया उसको कैप्चर करना है। तो बोले इनको सबको हमें साथ मिलकर के करना होगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पैसा खर्च होगा और किसी एक कंट्री या किसी एक मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन में इतनी औकात नहीं हो सकती कि वो इन सारी चीज़ों को अकेला हैंडल कर ले। तो बोले सबको साथ में मिलकर के काम करना होगा। दूसरी चीज़ क्या है कि फॉसिल फ्यूल की अगर बात करें तो ये देखो एनर्जी बास्केट में ये तो डोमिनेट करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये जो ट्रांजिशन फेज़ है इसमें शुरुआती दौर में तो देखो सीधी सी बात है, आज भी फॉसिल फ्यूल पर डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में जो कहते हैं ना कि मार्केट के जो फंडामेंटल्स हैं उनको डिफाइन करने की ज़रूरत है, और वो कैसे चलती है डिमांड, सप्लाई और जियोपॉलिटिक्स पे। जैसे कि डिमांड की बात करें तो अभी रिसेंट जब से कोविड हटा है और फिर सप्लाई को तो कोविड के टाइम पे देखो शुरुआत तो कहाँ से होती है कि नॉर्मली देखा जाए तो सप्लाई और डिमांड एक बैलेंस में चल रही थी। कोविड डिसरप्शन आया तो डिमांड हो गई एकदम से कॉलेप्स, क्योंकि मोबिलिटी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रुक गई, तो इस केस में हो गई सप्लाई ज़्यादा। अब सप्लाई ज़्यादा हुई तो फिर बाद में ओईसीडी जो कंपनी, ओपीईसी जो कंपनी, जो ओपेक जो कंट्रीज़ हैं, जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं, उन्होंने ऑयल प्रोडक्शन कर दिया कम, कि बोला भाई हमारे तो बहुत घाटा हो गया इस चीज़ में। अब जैसे ही इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ रीस्टार्ट हुई है तब से फिर से एनर्जी रिक्वायरमेंट्स बढ़ गई हैं, तो अब डिमांड बढ़ गई है, सप्लाई रुकी पड़ी है, तो इसका खामियाजा किसको भुगतना पड़ रहा है? कंज्यूमर्स को, क्योंकि सप्लाई साइड से अभी भी कोई बूस्ट नहीं मिल रहा है। तो बोला ऐसे में डिमांड सप्लाई इन दोनों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। तीसरी जियोपॉलिटिक्स, भाई सीधी सी बात है, एक कंट्री है जो कि ऑयल प्रोड्यूस करता है, पर दूसरा कंट्री जो कि ऑयल की रिक्वायरमेंट तो रखता है, पर मुद्दा यह है कि दोनों के बीच में अच्छी का अच्छी खासी रिलेशंस नहीं है, तो इस केस में ये जियोपॉलिटिकल इशू भी आ गया। तो बोले इन तीनों चीज़ों को हमें बैलेंस करने की ज़रूरत है। फंडामेंटल्स को एक डिफाइन करो, और जो एक्सचेंज रेट है या फिर स्पेकुलेटिव ट्रेड है, जैसे कुछ लोग हैं वो पैसा कमाने के लिए क्रूड ऑयल परचेज कर लेंगे कुछ कंट्रीज और उनको स्टोर कर लेंगे, और कुछ कंट्रीज़ के साथ में एक्सचेंज रेट का मुद्दा आ रहा है, जैसे कि रुपए की अगर वैल्यू देखें तो हम तो देखो हमारे रिक्वायरमेंट का, क्रूड ऑयल के रिक्वायरमेंट का लगभग 85% तो हम इंपोर्ट इंपोर्ट करते हैं। तो उस केस में हमें तो पैसा चाहिए ना, डॉलर में पेमेंट करना पड़ता है। अब डॉलर के कंपैरिजन में अगर रुपए की वैल्यू ऐसे ही डिक्लाइन करती रही, जो कि अभी पचहत्तर रुपये पर डॉलर के हिसाब से ट्रेड हो रहा है, एक्सचेंज रेट चल रही है, और रुपया और डाउन होता है, तो हमें पेमेंट करने में मुश्किलें आएंगी। तो इनको भी हमें टैकल करने की ज़रूरत है, नहीं तो क्या होगा, वॉलेटिलिटी तो देखो कंटिन्यू है, उसको हम मैनेज नहीं कर पाएंगे। तीसरा जो ट्रेंड है वो ये कि जो ओपीईसी प्लस कंट्रीज़, जिनमें majorly Saudi Arab, Gulf nation, Iraq, Iran, Russia, इनकी पकड़ ज़्यादा हो रही है बजाय के दूसरे कंट्रीज़ के। तो बोले ये अपनी इन्फ्लुएंसिंग पावर को बढ़ाते चले जा रहे हैं।
और इन मेजर कंट्रीज़ की पकड़ के पीछे कारण क्या है? वो कारण है कि अभी प्राइवेट सेक्टर है वो तो देखो फॉसिल फ्यूल से दूर जा रहा है और धीरे-धीरे ग्रीन Energy में इन्वेस्ट कर रहे हैं। जैसे आपने भी सुना होगा मेरे मुंह से कभी कि भाई राजस्थान में जो भड़ला है, जोधपुर के जोधपुर में भड़ला एक गांव है, वहाँ पर एक वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर पावर पार्क जो है वो डेवलप कर लिया गया है, जहाँ पर 18 से ज़्यादा कंपनियों ने इन्वेस्ट कर रखा है। इसके अलावा लगातार investment solar energy, wind energy में होता चला जा रहा है। तो प्राइवेट सेक्टर तो देखो फॉसिल फ्यूल से दूर जा रहा है और दूसरी तरफ जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं वो अपनी तरफ से अपनी पकड़ लगातार बढ़ाते चले जा रहे हैं। चौथा जो ट्रेंड है वो जियोलॉजी का। देखो मिनरल्स हैं वो कहीं ना कहीं कुछ ज्योग्राफीज़ में अपनी तरफ से कुछ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के चलते हैं, जो पूरा एक ज्योग्राफिकल होता है, एक सीक्वेंस होता है ना एवोल्यूशन का, उसके बेसिस पे देखिए तो हर कहीं पे हर कोई मिनरल नहीं मिलता है। जैसे अगर देखें वेस्टर्न वेस्ट एशिया में तो वहाँ पर सिचुएशन ऐसी प्रिवेल कर रही है जिसकी वजह से वहाँ पर फॉसिल फ्यूल मिलता है। इसी तरीके से अगर देखें तो आज के टाइम पे ऑल ओवर इंडिया की बात करें तो विंड Energy की बात करें तो आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु ये ऐसे एरियाज है जहाँ पर विंड Energy अच्छे से प्रोड्यूस की जा सकती है। सोलर Energy की बात करें तो राजस्थान एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर 325 days out of 365 days in a year सीधी सनलाइट है वो मिलती है। तो ऐसे में रिसोर्सेज का जो है अवेलेबिलिटी वो भी वेरी करता है ज्योग्राफिकली अगर हम देखें तो। तो ऐसे में अगर एग्जांपल देखें डेमोग्राफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ये सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है, वहाँ की अगर बात करें तो ग्लोबल सप्लाई में कोबाल्ट जितना भी है ना उसका 50% तो इस एक अकेले कंट्री से आता है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो लिथियम मार्केट बहुत बढ़ता चला जा रहा है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। चाइना की बात करें तो चाइना ने माइनिंग और प्रोसेसिंग, कौन से जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे रेयर अर्थ मिनरल्स की डेफिनेशन क्या है और कौन-कौन से रेयर अर्थ मिनरल्स होते हैं जो कि चाइना की जिन पे पकड़ है, ठीक है। तो चाइना की पकड़ है रेयर, रेयर का मतलब बहुत कम मिलने वाले, अब तो खैर अबंडेंटली हैं वो मिनरल्स, पर हाँ जिस टाइम पे पता पड़ा था ना तब ये था कि अरे यार ये तो बहुत ही कम मिलने वाली चीज़ें हैं। तो ऐसे में जो अर्थ में जो मिनरल्स मिलते हैं उनमें जिन सबसे कम क्वांटिटी में अवेलेबल है उन पे पकड़ चाइना की है। तो बोले इन चीज़ों को देखें तो यहाँ से जो ग्रीन Energy की तरफ हम ट्रांजिशन करना चाहते हैं उसमें कहीं ना कहीं इन कंट्रीज़ की डोमिनेंस रहेगी। पर यही है कि अभी तक भी इन कंट्रीज़ ने अपना फुल पोटेंशियल लेवल पे काम नहीं किया है। तो ऐसे में अभी वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन है। पांचवा जो ट्रेंड देखने को मिलेगा वो ये कि नेशनलिज्म का जो माहौल बना हुआ है, राष्ट्रवाद की भावना और एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म कि हर कोई कंट्री कोशिश ये कर रहा है कि मेरी बात कहाँ पर चल रही है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है यूएस और चाइना, जो कि एक कोल्ड वॉर टाइप सिचुएशन में फंसे पड़े हैं। चाहे फिर वो टेक्नोलॉजी की बात करो, ट्रेड की बात करो, साइबर इश्यूज की बात करो, साउथ चाइना सी की बात कर लो। तो ऐसे में यहाँ पर एक कोटेशन आती है, वो है हार्वर्ड हार्वर्ड के प्रोफेसर हैं ग्रैम एलिसन, उन्होंने अपनी तरफ से बताया, बोले ये दोनों कंट्रीज़ जो हैं चाइना और यूएस, वो इस तरीके से फंसे पड़े हैं जिस तरीके से ग्रीक हिस्ट्री की अगर बात करें तो वहाँ पर थ्यूसिडाइड्स ट्रैप, इसमें क्या था कि स्पार्टा एक छोटा यूँ मानो कि एक एम्पायर या किंगडम हुआ करता था और दूसरी तरफ था एथेंस जो कि आज की कैपिटल है ग्रीस की। तो एथेंस ने जब अटैक किया था स्पार्टा पे, तो स्पार्टा को ये डर था कि भाई हमारी जो एक पकड़ है आज के टाइम पे, बोलो उसको एथेंस वाले रगड़ देंगे या फिर कहीं ना कहीं ख़त्म कर देंगे। तो ये फिफ्थ सेंचुरी बीसी की स्टोरी है। तो उस टाइम पर स्पार्टा ने अपनी तरफ से रिटेलिएट किया। तो बेसिकली ये जो थ्यूसिडाइड्स ट्रैप जो होता है, ये एक तरीके की ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एक एग्जिस्टिंग पावर, फॉर एग्जांपल यहाँ पर यूएसए, वो इस चीज़ को लेकर के वॉर टाइप सिचुएशन क्रिएट कर देती है कि जो इमर्जिंग पावर है जो कि चाइना है, वो कहीं ना कहीं इसकी एग्जिस्टेंस को ही कहीं ना कहीं खतरे में डाल देगी या जो डोमिनेंस है उसको खतर, खतरे में डाल देगी। तो बोला ऐसी ही सिचुएशन अभी कुछ चल रही है चाइना और यूएस के बीच में कि दोनों एक दूसरे से डर भी रहे हैं, चाइना यूएस को चैलेंज भी करना चाहता है और यूएस चाइना के चैलेंज को ओपनली, मतलब ओपनली चाइना चैलेंज करे उसके पहले पहले ही खुद से तैयार हो रहा है कि हाँ जी हम तो रेडी हैं लड़ने के लिए, आप तो शुरू करो काम। तो ऐसे में बोले दोनों कंट्रीज़ के बीच की राइवलरी है ना, वो भी कहीं ना कहीं मुश्किलें पैदा कर रही है। ये जो हम ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन की हम बात कर रहे हैं, वो बात ठीक है कि अभी जो जो बाइडन है यूएस प्रेसिडेंट और president Xi Jinping of China, तो उनके बीच में बातचीत हुई, तो उन्होंने क्रिटिसाइज़ भी किया जो बाइडन ने कि कॉप ट्वेंटी सिक्स को शी जिनपिंग ने क्यों अटेंड नहीं किया। फिर उसके बाद में एक कम्युनिक भी साइन हुआ है कि हाँ हम ग्रीन ट्रांजिशन की तरफ जाएंगे। तो देखो बात ऐसी है, जब तक पूरी दुनिया साथ में काम नहीं करेगी तब तक ये green transition full fledgedly possible नहीं है। नहीं तो क्या होगा, एक भी देश अगर अपने कमिटमेंट से विड्रॉ कर लेगा, कम से कम US, China, India, European Union जैसे बड़े कंट्रीज़, तो बोला फिर तो मुश्किलें पैदा रहेंगी। तो ऐसे में बात ऐसी है कि इंडिया को क्या करना चाहिए, तो इंडिया को अपनी पॉलिसीज़ कुछ इस तरीके से डिसाइड करनी चाहिए, जैसे कि नंबर वन, इंडिया को बहुत सोच समझ करके और अपनी ट्रेडिशनल सप्लायर्स जो हैं, ऑयल सप्लायर्स हैं, उनके साथ में अपनी एंगेजमेंट को रिफाइन या एक तरीके से रीडिफाइन करने की ज़रूरत है। कारण कि हमने प्रीवियसली देखा ना ट्रेंड क्या था कि फॉसिल फ्यूल पे डिपेंडेंसी एकदम से ख़त्म नहीं होगी। तो एक तो ये है रियलिटी, इस रियलिटी को ध्यान में रखते हुए हमें एक तो ये पॉलिसी पे ध्यान देना है। दूसरा, हमें स्टोरेज कैपेसिटी, जो ऑयल गैस के लिए जो स्टोरेज कैपेसिटी है उसको और ज़्यादा इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है, जिससे कि हम जो स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व है उनमें हमें क्रूड ऑयल को स्टोर करने में ज़्यादा परेशानी ना हो। ज़्यादा क्वांटिटी में स्टोर होगा तो कल को ना अगर प्राइस वॉलेटिलिटी आती है तो हम मिलकर के और बाद में हम हमारे हिसाब से प्राइस को रेगुलेट कर पाएंगे। जैसे अभी रिसेंट आपने देखा कि क्रूड ऑयल की प्राइसेस राइज हुई, तो जिन कंट्रीज़ ने भी स्ट्रेटेजिक रिजर्व में अपना ऑयल स्टोर कर रखा था, जिनमें यूएस, China, India, यूरोप में यूके, इन्होंने मिलकर के मार्केट में अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से क्रूड ऑयल है वो निकाला था कि भाई हमारे पास में भी ऑयल है, आपकी इकोनॉमी में अगर ज़्यादा ऑयल डिपेंडेंसी आ रही है तो, क्योंकि ओपेक कंट्रीज़ ने सीधा मना कर दिया कि भाई हम तो प्राइस मतलब प्रोडक्शन है वो राइज नहीं करेंगे। तो ऐसे में हमें हमारी जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स की। दूसरा, नेचुरल गैस को हमें ज़्यादा ज़रूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि सीधी सी बात है, हम हाइड्रोजन Energy की बात भी करते हैं, हाइड्रोजन सेल्स की। तो देखो हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने में जो ब्लू हाइड्रोजन होती है ना, उसमें नेचुरल गैस की ज़रूरत पड़ती है प्रोडक्शन में। तो इस केस में नेचुरल गैस की हमें वैसे भी ज़रूरत पड़ेगी। फिर आ जाओ तीसरी पॉलिसी क्या होनी चाहिए, हमें ऐसा इकोसिस्टम डेवलप करना होगा जिससे कि क्लीन Energy, जैसे कि सोलर Energy हो, विंड Energy हो, इनके लिए जो भी इक्विपमेंट प्रोडक्शन होगा उसके लिए जो रिक्वायर्ड मेटल्स हैं, मिनरल्स हैं, उनका डेवलपमेंट हम यहाँ पर कर सकें। तो ऐसे में देखो multiple stakeholders, for example government हो गई, रेगुलेटर्स हो गए, फार्मर्स हो गए, इन सबको साथ में मिलकर के कॉमन स्टैंडर्ड्स पे काम करने की ज़रूरत है, तब जाकर के हम क्लीन Energy में आत्मनिर्भरता इंश्योर करेंगे। अब इस चीज़ के लिए ये बता रहे हैं कि हम अगर मैन्युफैक्चर्ड इनपुट्स के लिए अगर China जैसे कंट्रीज़ पे अगर हम डिपेंडेंट रहते हैं या रॉ मिनरल के लिए हम China पे डिपेंडेंट रहते हैं, तो भी बोला हमारी रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस केस में डोमेस्टिकली हमें ज़्यादा से ज़्यादा सर्वे करवाने चाहिए जिससे कि रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट भी पूरी हो सके। और दूसरी चीज़ ये भी कि China पे हमारी जो डिपेंडेंसी मैन्युफैक्चर्ड आइटम्स पे वो भी हम रिड्यूस कर पाएंगे। तो बोला हमारी तरफ से जो अभी रिसेंट जो प्रोडक्शन इंसेंट जो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स जो शुरू की गई है, जिसमें सेमीकंडक्टर चिप्स को प्रोड्यूस करना, बोले ये अपने आप में अपने सही दिशा में सही कदम लिए जा रहे हैं। तो हमने जाना कि क्या तो ट्रेंड रहने वाला है Energy में और क्या India को अपना पॉलिसी फॉर्मुलेशन में ध्यान रखने की ज़रूरत है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है अ न्यू स्टोरी। आर्टिकल को लिखा है मनोज सिन्हा जी ने। देखो बात ऐसी है कि 1830 में एक अमेरिकन जर्नलिस्ट, ठीक है, मार्गरेट फुलर, उन्होंने ये कहा था कि अगर हमें सही में कुछ करना है या फिर कुछ नया चाहते हैं हम करना, तो हमें इमेजिनेशन, परसेवरेंस और कॉन्फिडेंस, तीन चीज़ों को हमारे पास में रखने की ज़रूरत है। इमेजिनेशन, जो चीज़ें अभी तक एग्जिस्टिंग नहीं है उनको भी, उनके बारे में भी आप सोचो कुछ इनोवेटिव। परसेवरेंस, परिस्थिति चाहे कितनी ही बुरी हो, कैसा भी आपको माहौल देखना पड़े, पर आपको उसमें लगातार काम करते रहना चाहिए बिना रुके, बिना परेशान हुए। और कॉन्फिडेंट कि आपको अपने एफर्ट्स पे इतना विश्वास होना चाहिए कि वाकई में आपको कुछ ना कुछ रिजल्ट मिलेंगे। और ये आपके लिए एक मोटिवेशनल कोट हो गया है UPSC प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो। तो बोले एग्जैक्टली ये कि ये हम सोच के आगे बढ़े तब।
जब हमें union territory of Jammu Kashmir हमने कॉन्स्टिट्यूट की थी, जिसमें ये था कि हमें पीपल सेंट्रिक ग्रोथ इंश्योर करनी है, और इसमें हमने एक प्रैग्मेटिक इमेजिनेशन, प्रैग्मेटिक का मतलब एक प्रैक्टिकल इमेजिनेशन दिमाग में रखी, हमने परसेवरेंस रखा खुद भी, खुद के एफर्ट्स में, और कॉन्फिडेंस हमें बनाए रखना रखना था और हमने रखा भी। तो बोले पेंडेमिक की परिस्थितियों में आज देखो कितनी बुरी परिस्थितियों से पूरा विश्व गुजर रहा है, बोला उन परिस्थितियों में भी जम्मू कश्मीर बाउंस बैक कर रहा है। जम्मू कश्मीर की आज अगर स्थिति देखें तो आज वहाँ पर डिस्पेयर या डिस्पोंडेंसी, वहाँ पर लोगों को ऐसा नहीं होता कि भाई हम अलग हैं और रूलर्स अलग हैं, बोला हम एक इंटीग्रेटेड मैनर में काम कर रहे हैं। और आज़ादी का जो अमृत महोत्सव चल रहा है उसमें आज जम्मू कश्मीर अपनी एक अलग ही स्टोरी लिख रहा है। यहाँ पर हम गुड गवर्नेंस के प्रिंसिपल पे काम कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं कि सोसाइटी में जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनको मेन स्ट्रीम लाइन में लाया जाए, जिससे कि जो मिलिटेंसी जैसी एक्टिविटीज़ हैं उनमें वहाँ के यूथ और वहाँ के लोगों का पार्टिसिपेशन मिनिमाइज हो। इसके अलावा या मिलिटेंसी को या टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को प्रमोट करना, उसमें एंगेज करना, उसको रिड्यूस करना। बोला अभी तक हम पिछले सात महीनों से अगर हम देखें तो लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट तो यहाँ पर अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में हो चुका है। और ये पहली बार है कि जम्मू कश्मीर में अभी रिसेंटली एक रियल एस्टेट समिट हुआ जिसमें 39 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू साइन हुए हैं और इसमें देखो अट्ठारह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट की बातचीत तक की गई है। तो ऐसे में एक स्टेट को अगर हम प्रोग्रेसिव बनाना चाहें तो एक इंडस्ट्रियल बेस होना बहुत ज़रूरी है। साथ में जो लोकल इंडिविजुअल्स हैं उनकी जो एंटरप्रेन्योरशिप है, उनकी जो उद्यमिता है उसको भी प्रमोट करना ज़रूरी है, वो भी एक इंडस्ट्रियलिस्ट बन सकते हैं। सोशल स्टेबिलिटी के लिए इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो बोलो उसी चीज़ पर हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। अभी तक अगर देखें तो लगभग इक्कीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस प्रोजेक्ट्स हम कंप्लीट कर चुके हैं पिछले एक साल के अंदर अंदर, जो कि जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा है। इसके आगे जब से यूनियन टेरिटरी बना है जम्मू कश्मीर, तब से लेकर अब तक प्रधानमंत्री के द्वारा एक प्रधानमंत्री डेवलपमेंट पैकेज भी दिया गया है, जिसके तहत लगभग 21 मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उन पे काम हो रहा है और वो कंप्लीट भी हो चुके हैं और नौ और मेगा प्रोजेक्ट अभी वहाँ पे चल रहे हैं। इसके अलावा पावर जनरेशन कैपेसिटी की बात करें वो बढ़ रही है, वहाँ पर एक लाख करोड़ से ज़्यादा रुपए लगाकर वहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन, टनल प्रोजेक्ट्स हैं वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं लगातार। इसके अलावा जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में जितनी ट्रांसपेरेंसी और मेरिट बेस्ड जो डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए उतना अभी हम उससे भी ज़्यादा करने की कोशिशें कर रहे हैं। साथ में फास्टेस्ट ग्रोइंग अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें इस रीजन में तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ वहाँ पे बढ़ रही है। तो ऐसे में रिनोवेट, री इन्वेंट और क्वांटम लीप, दैट मीन्स जो भी परिस्थितियाँ वहाँ पर चल रही हैं उनको ठीक करना, कुछ गड़बड़ियाँ हैं, टूट फूट है उसको ठीक करना, और जो फाउंडेशनल इश्यूज हैं उनको करेक्ट करना जिससे कि हम लंबी छलांग मार सके, उसकी तरफ जम्मू कश्मीर अपनी तरफ से आगे बढ़ रहा है। इसके आगे अब बोले हम वहाँ पर जो कुछ भी काम कर रहे हैं वो वहाँ के सिटीजन्स को फेवर करने वाली है, ना कि कुछ एलिट्स को। ये अपने आप में बहुत ज़रूरी बात थी। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन की ड्यूटी है कि पब्लिक सर्विसेज को ईजीली एक्सेसिबल कराए, डिलीवर करे टाइम पे, और जितना एक टाइम स्टैंडर्ड होना चाहिए कि हाँ रीजनेबल टाइम इतना इस सर्विस का, उतने ही टाइम में मिल रही है और वो भी सेटिस्फेक्शन के साथ डिलीवर की जा रही है। तो ऐसे में गवर्नेंस को अभी जो है वो डाइवर्सिफाइड किया जा चुका है। कुछ प्रिविलेज जो ग्रुप्स थे या फैमिलीज थे बोला उनसे निकाल करके अब लोगों के हाथ में वहाँ की जो गवर्नेंस है वो जा रही है। वो लोग जो है अपने हिसाब से एक्सेस कर पा रहे हैं और गवर्नेंस में हम सरकारी जो सुविधाएं देनी होती है वो भी हम टाइम पे दे पा रहे हैं। एक वक्त था जब वहाँ पर इंक्लूसिव पॉलिटिक्स नहीं होती थी तो बोलो उसकी वजह से लोगों को जो बेसिक अधिकार थे, बेसिक राइट्स थे, वो भी नहीं मिलते। जैसे कि उनकी ज़मीनों को एनक्रोच कर लिया जाता था, उनकी ज़मीनें बिना उनसे पूछे इलीगली ट्रांसफ़र कर ली जाती थी, फिर उसके बाद में उन ज़मीनों को घाटे में भी बेच दिया जाता था। तो ऐसे में जिन लोगों का ज़मीनी अधिकार था उन ज़मीनों को हड़पा हड़पना एक कॉमन चीज़ थी। तो बोला उनको हमने करेक्ट किया और हम हम एक कैंपेन पे कर रहे हैं काम जिसका नाम है आपकी ज़मीन आपकी निगरानी। हर एक गांव में जितने भी लैंड होल्डर्स हैं उनके साथ में उनके लैंड रिकॉर्ड शेयर किए जा रहे हैं, जिससे कि वो अपनी उस ज़मीन का कोई भी मॉनेटरी यूटिलिटी इंश्योर करना चाहे तो वो कर सकें। एक एक इंडिविजुअल की एम्पावरमेंट इंश्योर करना और जो भी इलीगल एनक्रोचमेंट था, अतिक्रमण था, उनको करेक्ट करना, बोले इसके लिए भी हम लगातार काम कर रहे हैं। देखो जब भी गवर्नेंस के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स की बात आती है तो दो चीज़ें यहाँ पर मेन रहती हैं, वो ये एक तो ओपननेस और एक ट्रांसपेरेंसी, जिससे कि हर एक बंदे को ये तो पता रहे कि भाई किस तरीके से मैं सर्विसेज को एक्सेस कर सकता हूँ, मेरे क्या अधिकार हैं, कौन सी मेरी ज़मीन है, क्या मेरी प्रॉपर्टी है। तो बोलो उन चीज़ों के लिए हमने बहुत काम किए हैं। इन्फॉर्मेशन जो है सौ से ज़्यादा, मतलब सौ परसेंट जितना भी हो रहा है ना लेन देन का काम ज़मीनों से संबंधित, बोलो उसको हम as it is online avail करा रहे हैं। इवन वहाँ पर एक पोर्टल है जिसका नाम है बीम्स एम्पावर एम्पावरमेंट, बोलो इसमें सिंपल ऑनलाइन एक्सेसिंग अवेलेबल है।
जितना कुछ भी सरकार वहाँ पर लेन देन कर रही है, ज़मीनों में कोई भी इन्वेस्टमेंट हो रहा है कुछ भी, तो बोलो उससे आसानी से एक्सेसिबिलिटी हो पा रही है। लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा हम इंश्योर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि ओवरऑल डेवलपमेंट में उनका खुद का कॉन्ट्रीब्यूशन हो, पार्टिसिपेशन हो, और corruption free clean governance ensure करना हमारी एक ड्यूटी है जो कि हम वहाँ पर कर रहे हैं। इसके अलावा जो पॉलिसी फ्रेमवर्क है वो भी इस तरीके से बनाई जा रही है जिसमें जो union territory of Jammu and Kashmir है उसका भाग्य, उसकी डेस्टिनी है वो ही चेंज हो जाए। डिसेंट्रलाइज करना पावर को, ये हमारे मेन मोटो है। वैसे तो देखो इसको आर्ग्यूमेंट को हम यहाँ पर काउंटर ऐसे कर सकते हैं कि वहाँ पर तो यूटी है, यूटी का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल चलता है, पर अभी फ़िलहाल जो है वो वहाँ पर सिस्टम को चेंज करने से रिलेटेड है। साथ में लोगों का पार्टिसिपेशन, पीपल सेंट्रिक पॉलिसीज हम बना रहे हैं। Infrastructure डेवलपमेंट की बात करो, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स की बात करो, विलेज लेवल पे जो एमएसएमईज है उनको प्रमोट करवाने की बात करो, महिलाओं का कंट्रीब्यूशन है बोलो उनकी बात करो, बोलो हर चीज़ में हम कोशिशें कर रहे हैं कि एंगेजमेंट जो है वो इंक्लूसिव बने। साथ में देखो ये राइटर जो हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के, तो इनका ये कहना है कि एक पार्टिसिपेटरी पॉलिसी मेकिंग होनी चाहिए कि सीधी सी बात है, जिन लोगों को, लोगों के लिए आप पॉलिसी बना रहे हो उन लोगों का ही जब तक पार्टिसिपेशन नहीं होगा तो कैसी पॉलिसी मेकिंग हुई। तो बोला हम पार्टिसिपेटरी काम कर रहे हैं। अभी तक लगभग चार लाख ज़्यादा महिलाओं को इकट्ठा करके बावन हज़ार से ज़्यादा सेल्फ हेल्प ग्रुप तैयार कर दिए हैं, जिससे कि वो अपनी एक डिग्निफाइड लाइफ जी पा रही हैं, खुद से खुद के रोजगार तैयार कर रही हैं, बिजनेस एक्सपेंड कर पा रही हैं। इसके अलावा शेड्यूल्ड ट्राइब्स को हमने बहुत एम्पावर किया है। इसके तहत जो फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 अभी तक जम्मू कश्मीर में इंप्लीमेंट नहीं हुआ था, उसके तहत हमने ट्राइब्स को अधिकार दिए हैं। इसके अलावा बहुत सारी कम्युनिटी, फॉर एग्जांपल महाजन, खत्री, ऐसी कम्युनिटीज़ जिनके पास में ज़मीन के टाइटल्स ही नहीं हुआ करते थे और ना ही उनके पास में एग्रीकल्चरल ज़मीन खरीदने का कोई अधिकार था, बोले उनको अब टाइटल देना भी हमने शुरू किया है। इसके अलावा जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, जिनको पहले हाई डेंसिटी प्लांटेशन फ्रूट्स, जैसे आपको पता है एप्पल हो गया, एप्रिकोट हो गया, वॉलनट हो गया, ये ऐसे, या आमंड हो गया, ये ऐसे फ्रूट्स हैं जिनको कि बोला पहले रिच जो थे, कुछ लोग जो थे, है ना, प्रिविलेज्ड फ्यू, जो विशेष अधिकार रखने वाले कुछ लोग थे, उनके अलावा कोई अपने खेतों में कर ही नहीं सकता था इनकी खेती। अब वो कल्टीवेशन कर पा रहे हैं वहाँ पर अपने खेतों में। आज वहाँ पर ऐसा कोई ऐसा इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट नहीं है जिसकी वजह से लोगों को परेशानी हो। तो ऐसे में हमारा काम है कि जो इमूवेबल एसेट्स हैं वो उन लोगों को ही मिले जिन लोगों का उन पर अधिकार है। पहली चीज़, टेररिज्म की एक्टिविटीज़ या मिलिटेंसी की एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए हम पीपल पार्टिसिपेशन ज़्यादा से ज़्यादा इंश्योर कर रहे हैं और उन्हीं के हिसाब से पॉलिसी फार्मूलेट कर रहे हैं। इसके अलावा जो भी डिस्ट्रेस में जो से-, सेल हुआ करती थी पहले ज़मीनों की या इमूवेबल एसेट्स की, बोलो उसको भी हम अभी रोक रहे हैं। इसके अलावा जो भी लोगों की परेशानियां हैं उनको भी हम रिड्रेस कर रहे हैं। इसके अलावा यूटी में जो अनसर्टेनिटी बनी रहती थी, बोला कि कितनी ज़्यादा चैलेंजेस हैं, सबसे बड़ी चैलेंज तो वायलेंस हो गई, टेररिस्ट एक्टिविटी हो गई, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ में देखिए तो बिल्कुल ठप रहती थी इकोनॉमी। तो बोलो उन चीज़ों में जो गैप थे उसको हम डी हाइफनेट कर रहे हैं, हम कन-, क-, एक तरीके से जो भी प्रॉब्लम्स थी उनको अपरूट कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। तो ऐसे में आज हमारा फे-, फोकस जम्मू कश्मीर में देखें तो agriculture, industrialisation, employment, education, health care, tourism, industry, drinking water facility availability, urban renewable, urban renewal और मॉडर्न Infrastructure, इन सबको हम बूस्ट करने में लगे हुए हैं। और इसी के चलते आज के टाइम पर जो एक ग्रोथ इंश्योर करनी है जम्मू कश्मीर को, उस ट्रेजेक्ट्री पे अपनी एक जर्नी है वो शुरू कर दी है जम्मू कश्मीर में। तो ऐसी चीज़ें बार-बार बता रहे हैं। फिर उसके बाद बता रहे हैं कि टूरिज़्म भी फिर से आनी शुरू हो गई है, या फिर जो जम्मू कश्मीर के जो माइग्रेंट्स हैं, जैसे कश्मीरी पंडितों का इशू आता रहता है, बोले उन लोगों को भी कॉन्फिडेंस में लिया जा रहा है कि उनकी जो पुश्तैनी ज़मीनें हैं वो वहाँ पर आकर के क्लेम करें, या फिर जो भी अपनी सेटलमेंट है उसको इंश्योर कर सकते हैं। वो बात अलग है कि अभी इतना ज़्यादा हाई स्केल पे हो नहीं रहा है ये कुछ, पर हाँ अपनी तरफ से एक शुरुआत तो हुई। तो बोला हम इस तरीके से कश्मीर में काम कर रहे हैं, जैसे कि आप इसका एग्जांपल लो, जैसे पेंडेमिक की बात करें तो पेंडेमिक को मैनेज करने में बोला हमने बहुत अच्छे से काम किया है और प्रोटोकॉल्स भी इसी तरीके से तैयार कर रखे हैं कि भाई कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर सब अपनाएं और साथ में इस कोविड जैसी महामारी के चलते और ज़्यादा क्राइसिस में ना आ जाएं। तो अभी रिसेंटली जो वैष्णो देवी श्राइन में जो भगदड़ मची, बोला वो बहुत ज़्यादा दुखद है, पर फिर भी आगे तो हमें बढ़ना ही है। पर हाँ जो भी गड़बड़ियाँ हुई हैं एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे, तो बोलो उसको हम टैकल करेंगे और इन्वेस्टिगेशन होने के बाद में पता पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग हम एक्शन भी ले लेंगे। तो ये चीज़ बताई जा रही है जम्मू कश्मीर में सरकार की क्या अपनी तरफ से सोच है, सरकार की तरफ से स्टेटमेंट्स क्या हैं। ठीक है जी, आगे चलते हैं। देखो लास्ट आर्टिकल है रोड टू रिकवरी, इसमें यही बताया जा रहा है कि एनएसएसओ का, एनएसओ का देखो अभी डेटा रिलीज होने वाला है, ये जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है ना 2021-22, इससे संबंधित। तो बोले इससे पहले हमें थोड़ा समझना होगा कि इकोनॉमी के लिए एक्सपर्ट्स का तो ये कहना है कि प्री पेंडेमिक लेवल तक पहुंच गई, पर ओमिक्रॉन जैसी जो इन्फेक्शन के केसेस फिर से आने लग गए हैं, तो इसमें थोड़ी सी चैलेंजिंग सिचुएशन बनी रहेगी। तो देखने वाली बात यह है एक तो कि एक तो बजट आएगा अभी, ठीक है, 1 फरवरी को बजट पेश हो जाएगा। उसके बाद में अभी देखा जाए तो अकाउंट बैंक, मतलब जो एक होता है ना कि जो फंड्स हैं वो ऑलरेडी खाली पड़े हैं, तो सरकार कैसे मैनेज करेगी। पेंडेमिक बढ़ेगा तो क्या लॉकडाउन लगेंगे या फिर स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस लगेंगे, वो वाली देखने वाली बात है। तो ऐसे, और दूसरा इनफॉर्मल सेक्टर में आपको पता है अनएम्प्लॉयमेंट रेट हाईएस्ट लेवल पे चल रहा है अभी, है ना। और इनफॉर्मल सेक्टर के नुकसान को, नुकसान का फ़ायदा किसको मिल रहा है, फॉर्मल सेक्टर को, वो लगातार अपने आप को एक्सपेंड करने में सक्सेसफुल हो रहे हैं। तो बोले इन चीज़ों पर भी ध्यान देना होगा। एम एस एम ईज़ हैं वो ऑलरेडी क्राइसिस में हैं, तो इन, इन चीज़ों पर भी ध्यान देना होगा। तो देखने वाली बात है बजट में क्या आउटकम आता है क्या नहीं। सिचुएशन डिफिकल्ट है, 2022 चैलेंजिंग तो रहने वाला है, पर हाँ इकोनॉमी को हमें बूस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इकोनॉमी अगर क्राइसिस में रहती है ना, क्योंकि पिछले दो साल में हमने बहुत ज़्यादा बुरी परिस्थितियों से हमने सामना किया है, तो बोले स्पेंडिंग करना, इकोनॉमी को सपोर्ट करना ये ज़रूरी है। सरकार देखते हैं कितना क्या काम करती है। तो कुछ पॉइंट थे जो ऑलरेडी हम बहुत बार देख चुके हैं, ठीक है। तो इस Discussion में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हमने देख लिया। Thank you very much.